वेल आज का जो ये वीडियो एक highly important वीडियो है उन सब लोगों के लिए जो stock market में पैसा कमाना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि हमें stock market में investment करना चाहिए या फिर trade करना चाहिए आपने बहुत सरे लोगों से सुना होगा कि long term investments अच्छा कुछ नहीं होता आप Warren Buffet सापको में invest करते रहेंगे हम stocks में invest करते रहेंगे पता नहीं वो कब बढ़ेंगे इससे बेटर क्या है कि हम trading कर लेते हम रोज पैसा बना लेंगे तो कौन सही है कौन गलत है आपको क्या करना चाहिए आपको आज इस वीडियो में सारे जवाब मिलने वाले अब सबसे पहले मैं start कर long term में इंसान और share market दोनों को उपर ही जाना है और investment का concept बिल्कुल simple होता है कि आज हम खरीद रहे हैं किसी भी वहाओ पे किसी share को या mutual fund में पैसा डाल रहे है ऐसा इपी कर रहे है और अगर market उपर जाती है stock अच्छा perform करता है तो हमें अच्छे returns मिलेंगे हमारा पैसा पर फिर कुछ लोग गलतियां क्या करते हैं वो investment करते है stocks के अंदर और ऐसे stocks को भी hold करके रखते हैं जो stocks negative return दे रहे हूं मैंने कई सारे लोगों के portfolio में देखा है कि उन्होंने 10-15-20 stocks में investment किया हुआ है और कई सारे stocks हैं जो under performer है आप ये देखो कि 33% loss में वो लोग खड़े हैं आज की rate में 30% उनका portfolio down है फिर भी वो क्या सोच रहे हैं कि मैं तो long term investor हूँ long term में market को उपर जाना है और मैं भी ये बोल रहा हूँ कि हो सकता है कल को ये negative जो return है न दो या तीन stocks ये अच्छा perform कर जाए और इस negative को positive में लें पर फिर सवाल एकी आएगा क्या आपने alpha produce किय कि आपने nifty को भी बीट किया और जाधतर लोगों का जो portfolio होता है वो nifty को भी बीट नहीं कर पाता और इसलिए फिर कई सारे लोग क्या कहते हैं भी mutual fund investment बहुत अच्छे हैं और mutual fund में भी फिर सवाल आता है भी active में invest किया है passive में invest किया active मतलब actively managed mutual funds हमने पहले discuss किया था और अ negative return दिखा रहा होता है और फिर उन्हें hold करके बैठ जाते हैं यह बोलते हम तो long term investor है दूसरी गलती लोग क्या करते हैं invest करेंगे stocks में stocks ने अच्छी return दिये तो उन्हें base देंगे अगर आप एक साल से कम के period के लिए stocks को hold करते हो तो पहली बात तो आपको tax जादा लगेगा क यहाँ पर लोग tax को बूलाते है short term और long term capital gain tax होता है जब आप एक साल से कम के लिए आप stocks को खरीद के base देते हो profit में तो आपका tax बढ़ जाता है और यहाँ पर यह चीज़ लोग बिलकुल underestimate कर देते हैं और फिर क्या होता है जिसने profit दिया था उस stock को तो base दिया और जो stock loss द हम investor में Warren F.A. की बात कर रहें ना में traders में आपको एक example देता हूँ आप Google करेंगे na world के most successful traders का तो एक नाम आएगा Jesse Livermore उन्होंने market में short selling करी short selling क्या होता है ट्रेडर market में बढ़ने पर भी पैसा कमा सकते हैं market के घिरने पर भी पैसा कमा सकते हैं तो Jesse Livermore एक short seller थे तो market के घिरने पर bet करते थे तो 1929 के अंदर US की stock market में crash आता है और उसमें उन्होंने 100 million dollar बना है 100 million आप कोगे तो बहुत बड़ा amount हो और उस time पे तो कमाली हो गया इसलिए आज भी world के सबसे successful trader के लिसमें आते हैं पर 1929 में इतना पैसा बनाया 1940 के अंदर इन्होंने शेरी नीदरलेंड होटल मैनहिटन के अंदर 5.5 बजे शाम को अपने आपको गूली मार ली आपको इतना पैसा बनाने के बाद ट्रेडिंग से पैसा बनाने के बाद इन्होंने अपने आपको गूली क्यों मारी इन्होंने अपनी वाइफ के लिए सुसाइड नोट छोड़े और उसमें इन्होंने लिखा कि भी मैं इतना प्रेशर जेल नहीं पाया और उन्होंने एक चीज मेंशन करी जो आप खुद गूगल करके पढ़िएगा कि इन्होंने बोला कि भी मैंने रूल्स ओफ ट्रेडिंग को फॉलो नहीं किया अब ये क्या चीज है अब आप लोग यहां पर समझना चाओगे जरूर कि ट्रेडिंग से पैसा बनता है बट इतना सक्सेस्वल इंसान भी अगर वो रूल्स ओफ ट्रेडिंग को फॉलो ना करे तो वो बहुत बड़ा फेलियर बन सकता है वो अपना सब कुछ गवा सकता है तो trading के अंदर पैसा बनता भी है और trading के अंदर पैसा जाता भी है इसलिए SEBI आपको warning देता है जब भी आपने DMEAT account में login करते हो कि FNO segment के अंदर जब लोग trade करने की बात करते हैं तो वो FNO के अंदर trade करते हैं futures and options के अंदर और futures and options के अंदर 10 में से 9 लोगों का नुकसान हो रहा है बट फिर कई सारे नो optimistic लोगों होते हैं वो कहते हैं अच्छा 10 में से 9 लोगों का नुकसान हो रहा है average कितना नुकसान है वापे दिखता है कि भी 50,000 का नुकसान है तो लोगों लगता अच्छा ने तो मोटा कमाया है ये मैं ही बनेगा भाई ये एक आदमी और फिर वो हर्षद मैता कि डैलोग मारने लगते हैं लोचा लफड़ा और जले भी फड़ा इसे गुजरादी की लाफ से कोई निकाल नहीं सकता वाई डैलोग बाजी ठीक है लेकिन इसमें बहुत रिस्क है रिस्क है तो रिस्क है जब भी आप ट्रेड लेते हैं आपको पहले से सेट करना होता आपका टागेट और स्टॉप लॉस अभी हम आपको एक ट्रेडिंग का डेमो देने वाले हैं कि किस तरीके से ट्रेड लिया जाता है कैसे स्टॉप लॉस और टागेट को सेट किया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हो हम आ गये हैं Market Wolf की आप पर Market Wolf आप पर आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे की लिखा है Trade Index Options Index के Options में आप Trade कर सकते हैं Amount आप पढ़ सकते हैं कि Minimum Triple Line से आपर Trade हो सकते हैं अब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर तीन ओप्शन देख जाते हैं आपको यहाँ पर तीनों Index देख रहे हैं Nifty, Bank Nifty, Fin Nifty आप इन तीनों के अंदर Trade कर सकते हैं Example के लिए हम Bank Nifty में Trade करना चाते हैं हम Bank Nifty में Trade ले सकते हैं तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर Left Hand Side पर Bank Nifty का चार्ट देखेगा आपको Right Hand Side में Amount देख रहा है आप Example 999 से Trade करना चाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको अमने Direction चूज करनी है कि आपको यहाँ से क्या लगता है कि Market ऊपर जाएगी है नीचे जाएगी आपकी Direction चूज करने के बाद आपको यह 2000 Strike Price में से चूज करके देता है कि आपको कौन सा Option चूज करना चाहिए तो Analyze आपके लिए Strike के Automatically करें अब यहाँ पर आपको देख रहा है अब जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो रिस्क और रिटन आप यहाँ पर सेलेक कर सकते हो अब वुलफे के अकॉर्डिंग देख रहे हो कि रिस्क 24% का है रिटन पर कोई लिमिट नहीं लगा रखी बट आप चाहें तो अपने हिसाब से क्लासिक लेभी चूज 識 करकिसे ऐब अपने हिसाब करसके हैपको ने पर पहले से डिसाइड करसके कर्सक्ते करने प्रेट करते हैं अब यहां पर आपने लाइव टूप यह सकते हैं अब आपको आपका जो भी प्रॉफेट हो रहा है लॉ Hak और आप इस trade को नीचे जो बटन दिया हुआ है stop trade कभी भी रोख सकते हैं left hand side में आपको यहाँ पर option का आपको price भी देख रहा है उसके candlesticks आप यहाँ पर देख सकते हो है हम जैसी stop trade पर क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारा जो भी profit returns है अब important क्या है कि market wolf की app पर आपको कोई AMC charges नहीं लगते हैं आपको जब profit होता है तब ही यह ब्रोक्रेश चार्ज करते हैं आपसे कोई loss अगर हो गया तो loss पर ब्रोक्रेश चार्ज नहीं होती है जैसे मैंने बोलो कोई maintenance charges नहीं है कोई AMC charges नहीं है and only profit पर आप ब्रोक्रेश पे करते हैं तो यहाँ पर हमने आपको एक sample दिखाया तो अभी जो आपने trade देखा मैंने आपको यह समझाने की कोशिश करी कि stop loss क्या होता है target क्या होता है कैसे trade लिया जाता है बड़ जो यह trading है यहाँ पर risk भी काफी ज़ादा होता है अब आपने देखा बई चलो 50% profit 50% profit exceptional profit है हर बार नहीं होगा हो सकता है 50% का loss हो जाता है अब आपको पहले पता होना चाहिए आप कितने पैसे से trade ले रहे हैं आप कितना loss ले सकते हैं और कितना profit आपको मिल सकता है यहाँ पर आपको सिर्फ brokerage तब लगती है जब आपको profit होता है अगर आपको loss होता है market wolf पर आपको कोई brokerage नहीं देनी होती in fact यहाँ पर कोई annual maintenance charges भी नहीं है तो market wolf का link आपको description और comment box में मिल जाएगा do check out अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं चीजों के बारे में और deeply आपने investing को बिल्कुल भी ignore नहीं करना है investing long term के लिए no doubt बहुत अच्छी रहती है आप trading को अगर opt करना चाते है तो फिर यहाँ पर कुछ सवाल आएंगे और वो आपको अपने आपसे पूछने हैं मैं आपको दोने सीज़े समझाता हूं तो इन्वेस्टिंग का सबसे पहला फाइदा क्या होता है सबसे पहला फाइदा होता है कि आप बोलो या कुछ भी बोलिए आपकी savings होती रहेंगी चाहें कोई आदमी S.I.P कर रहा है systematic investment plan के through mutual funds में invest कर रहा है उसका हर महीने उसकी salary से उसकी monthly income से उसकी network से कुछ भी पैसा deduct हो रहा है और वो जोड़ रहा है अगर वो पैसे एक जगा जोड़ रहा है तो जादतर लोग उस पैसे को नहीं छेड़ते हैं अगर वो long term सोच रहे हैं पर यहां पर मैं आपको एक fact बताता ह सेभी ने एक report publish करें उसमें पता लगा सिर्फ 3% ऐसे investors होते हैं जो mutual funds के अंदर invested रहते हैं 5 साल से जादा के लिए और आपको फायदा investment से तब होगा जब आप 5 साल से उपर के लिए investing करेंगे तो अगर आप 5 साल से उपर के लिए investing नहीं कर रहे हैं तो फिर आप क्या कर रहे फिर तो उसे trading ही बोलेंगा आप short term कर रहे हो जो भी कर रहे हो short term अगर एक साल से नीचे तो short term होई गया पर 3% ही ऐसे लोग हैं जो अपनी SIP को 5 साल से उपर continue करते हैं और यहाँ पर एक साल के अंदर ही जादातर लोग अपनी SIP को बंद कर देते हैं क्योंकि short term में market volatile हो सकत है लगे क्यार मैंने SIP शुरू किया तो इसमें पैसा बढ़ेगा बड़ नहीं नहीं यार मेरा तो जो mutual fund portfolio वो down जा रहा है इसे base देते हैं तो आपको investing करनी है तो vision clear होना चाहिए long term के लिए अब trading जब आप trading कर रहे है ठीक है हो सकता है आपने choose कि मुझे day trading करनी है तो आपक के लिए आपको इसे सीखना पड़ेगा यहां पे skills required होती है definitely अब हमने जब जैसी लेवर मोर की बात करी दी हमने बात करी दी कि भाई उन्होंने rules को follow नहीं किया तो human emotion नाम की चीज होती है human emotions मतलब अगर कोई आदमी कोई trade लेता है और वो loss में आ जाता है कितने लोगों के स ऐसा हुआ comment करके जरूरू बताईएगा हो सकता आपके साथ भी होगा हूँ आपने trade लिया जैसी आपने trade लिया वो trade अच्छा जा रहा था positive में जा रहा था माल लेते हैं आपको इस trade में 10,000 का profit हो रहा था अब आप क्या देखते हो थोड़ी देर में यार वो 10,000 का profit खतम हो चुक है बड़ आप क्या करते हो stop loss जब आपका जहां पर भी आपने set किया होता है आप चार्ट पे लाइन ड्रॉ कर देते हैं और फिर आपको क्या दिखता है और उसके बाद आपको 10,000 का loss दिख रहा होता है आप 10,000 के profit से 10,000 के loss में आ गए हो और फिर आपको क्या लगता है और मैंने चल आप्शन ली तो लिया हुआ है मैंने 20-30,000 रुपे डाले हो हैं आप्शन में ट्रेड कर रहा हूं जाद साथ क्या होगा सारे खतम हो जाएंगे मेरे पैसे तो लोग क्या करते हैं वो इसे समझते नहीं आप एमोशन आ गए है र और होता कैं मान लिजी किसी अप 1925 का होगा है डोजर लॉक लॉजग जांट चारवां से वह ट्रेड में प्रॉॉफिट दिखाना शुरू किया हँए उसने दिखाए कि 1000 का फ्रॉफिट हो गया दोजर का फ्रॉफिट होगया लोग क्या करेंगे 1000-00-20 प्रॉफिट में होता है जिससे लोगों की capital तक चली जाती है आपको डे ट्रेडिंग अगर आप इंट्रेडे में trade करने वाले options में trade करने वाले हो एक सवाल अपने आपसे और पूछना है कि आपकी personality type कैसी है मैं कई लोगों से सवाल पहले पूछ लेता हूं मैं आपको इंपकर कल कर ये example देता हूं तो मैं अपनी गाड़ी पर अपनी वाइफ को शाम को ले गया और मैंने कहा रहे कार वाश करा कि आते हैं काफी गंदी हो गई है इस पर थोड़ी सी कैबिन में बैठा हुआ था अपनी वाइफ के साथी बैठा हुआ था तो हमारे पास आया और बोलता कि सर मैं आपकी वीडियो देखता हूं मैं अभी और टेक्निकल अले से सीख रहा हूं अभी ये कर रहा हूं वो कर रहा हूं आप मुझे बताए कि क्या मैं ट्रेडिंग कर होगता आपका नुक्सान हो करें नुक्सान हो कान खड़े हो जाते हैं नुक्सान सुनते ही मैंने कहा यह आपकी परस्नालेटी के उपर डिपेंड करता है आप देखो आप किस तरीके के विक्ति हो क्योंकि आपको एक लाइफ ऑफ देटर समझना पड़ेगा लोग अना नुक्सान भी होता है लोग प्रॉफिट करने के बाद मी नहीं मानते हैं बहुत सरे मल्टिपल ट्रेड्स भी लेते हैं और जिसने नुक्सान होता है उस दिन उस आदमी की साइकॉलोजी क्या रहती है क्योंकि लोग प्रॉफिट बनाने आते हैं बड़ जब लॉस होता है उसे समझ नहीं बाते और फिर यहां पर एक mode start हो जाता है लोगों का जिसे बोलते है loss recovery mode आपको market में नहीं से बहुत सरे लोग भटकते हों दिख जाएंगे जो loss recovery mode में होंगे वो बस इतना चाहते है भी हमारा stock market में 50 लागा नुकसान हो गया दो लाग का नुकसान होगे दस लाग का नुकसान होगया एक करोड का नुकसान होगया बस हमारा कैसे भी करके लोग रिकावर हो जाए और फिर एक और सवाल आता है मैंने stock market से पैसा कमाया पैसा गवाया आज कोई बात नहीं मैं दस लाग के नुकसान में हो बट इसी से मैं दस लाग का लओस रिक्वर करुआ तो यहां पर आपको अपने अपसे सवाल पूछना है अगर किसी का नुकसान होगा तो क्या आप लॉस रेकवरी मोर्ड में हो अगर आप loss recovery mode में हो तो फिर आप trading मत करना क्योंकि फिर आप क्या करोगे आप गलट trade लोगे यहाँ पर न इगो ट्रेडिंग आ जाती है यसे weight lifting लोग करते हैं वाप पर होती है ego lifting मतलब सिर्फ दिखाने के लिए कि यार मैं 100 के लोग में ego trading करने लग जाते हैं नहीं मेरे analysis हर बार ठीक होती है दस में से 8 बार ठीक होती है दस में साथ बार ठीक होती है पैसा बनेगा और फिर वहाँ पर high risk trades लिये जाते हैं और high risk high reward रहता है पर lose करने के chances बहुत जादा रहते हैं अब यह वाला personality type आपको समझना पड़ेगा trading में पैसा बनता है आप अच्छे लोगों को follow करो अच्छे लोगों को जैसे कि Jim Simmons को अगर आपको एक अच्छा trader बनना है भाई हम लोग आपको direction दे सकते हैं आज की rate में Jim Simmons Warren Buffett के सामने अगर आप किसी को YouTube पे सुन रहे हो nothing यार बलब यहां पे हजारों करोडों की बात होती है हम आपको as a beginner guide कर सकते हैं मैं यहाँ पर मेरा जो role है वो यह है कि सही रास्ता दिखाना आप में से हो सकता है कई सरे लोग next water and buffet बने यार next raakish जुन जुन वाला बने and these are my best wishes but आप लोग अपना नुकसान कर लो यह में बिल्कुल नहीं साता इसी लिए यह videos मिनाई जा रही है अगर आप trading करना चाहते हो पहले अपने आप से सवाल पूछिए आपकी personality type किया और अगर आप investing करना चाहते हो तो यह तो करना इसी है आपको fundamental analysis आनी चाहिए इसके लिए हमने एक पूरी playlist बनाई हुए है वो भी free में आपको i button पर link में जाएगा जाके देखिए और अगर आपको अच्छा trader बनना है तो आपको technical analysis आनी चाहिए अब fundamental analysis के अंदर ratio analysis होती है पूरी playlist है एक वीडियो में नहीं समझाएगा और technical analysis स्टार्ट होती है सिंप्ली चार्ट रेडिंग, इंडल्सिक पाटर्न, स्टार्ट पाटर्न, ट्रेंड एनलिसेज और फिर इंडिगेटर्स क्या होते है बहुत सारी और भी चीज़े है तो यह आप यहाँ पर सीख सकते हो technical analysis में और यहाँ से technical analysis में सबसे important होता है price action price भगवान चे, price भगवान होता है price को follow करके लोग पैसा बनाते है अब पैसा दोनों में बनेगा long term में बनेगा, short term में बनेगा नहीं बना नहीं कर रहा है पर सबसे important के है उन लोगों का बिल्कुल नहीं बनेगा जिन में patience नहीं है investing में जरूर नहीं है कि हमने आज पैसा डाला हो जोकता है कल market crash हो जाए और हो सकता है आप trading करने का आपका पहले दिनी loss हो जाए Warren Buffett बोलते है कि stock market एक simple instrument है patient आदमी को पैसा पुचाने का impatient लोगों से so impatient लोगों का पैसा lose होगा अगर आप trading में भी impatient हो आप रात और रात सोचरो लगपती करोड़ोपती बन जाओगे नहीं होगा और अगर आप यहापे सोचरो investing से ऐसा हो जाएगा कि आपको किसी ने सपने दिखा दिया भई मैं mutual fund में पैसा लगाऊंगा और मैं करोड़ोपती बन जाऊंगा वो भी देखो वो दिखा रहा है ना 10 साल, 15 साल, 20 साल लगते है patience so patience is the key I hope इस वीडियो से आपको आपके answers मिल गए होंगे अगर आपके अभी भी कुछ सवाल है आप comments में जुरूर पूछेगा इस वीडियो को आप like कर सकते हैं अपना प्यार दिने के लिए और इस वीडियो को share आप बिना बोले किजिएगा क्योंकि बहुत सरे लोगों की help हो सकते हैं इस वीडियो से I will see you in the next video till the time you subscribe this channel click on the bell icon and go selfmate Jai